Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूं कि आप कम प्रोडक्ट में किस तरह से एवरीडे लुक्स या फिर क्रिएट कर सकते हैं कम प्रोडक्ट के साथ। ठीक है, अच्छी बात क्या है, इस वीडियो में मैंने कोई भी फाउंडेशन यूज नहीं किया है। अगर आप मेरी तरह फाउंडेशन पर्सन नहीं है तो लुक्स आप इस तरह भी क्रिएट कर सकते हैं, या फिर खास कर ये वीडियो आपके लिए है। ठीक है, फॉर बिगनर्स को ध्यान में रखते हुए मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया जाए कि आप किस तरह से बिना फाउंडेशन के भी अच्छे दिख सकते हैं या फिर स्पेशल लग सकते हैं। ठीक है, खासकर जो वीडियो जो है ना मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो ऑफिस जाते हैं, कॉलेज जाते हैं या फिर छोटी मोटी पार्टी अटेंड करते हैं, बट बहुत सारे फाउंडेशन या फिर वो सारे प्रोडक्ट यूज नहीं करना चाहते, तो उनको ध्यान में रखते सोचा आपके साथ शेयर किया जाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, लाइक से क्या मोटिवेशन मिल जाती है आपके लिए इस तरह से और भी नए नए वीडियो लाने के लिए। ठीक है, तो अच्छी बात क्या है, यहाँ पे मैंने कम से कम प्रोडक्ट लिए हैं, कोई भी फाउंडेशन यूज नहीं किया हुआ है। ठीक है, तो देख लेते हैं स्टेप बाय स्टेप कि मैंने कैसे किया है और ये लुक्स, इस तरह का लुक मिनिमल प्रोडक्ट के साथ आप भी क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, आपको बताना चाहूंगी सोशल मीडिया के और भी वेब आपको साइड में मैं मिल जाऊंगी और यहाँ पे मैंने लिंक दे दिया है, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चेक कर लीजिए कि आप स्क्रीन पे जो मेंशन है उससे भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, देख लेते हैं हमने लुक कैसे क्रिएट किया है, वीडियो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या कर लेंगे, सबसे पहले तो अपने फेस को अच्छी तरह से आप क्लीन कर लीजिए। पहले तो आप ये कंफर्म कर लीजिए कि आपकी स्किन टाइप कौन सी है। ठीक है, इस क्लीन करने के बाद आप यूज कर सकते हैं रोज वाटर या फिर टोनर जो आता है ना, वो भी आप यूज कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है। ठीक है, मेरी स्किन ऑयली है तो यहाँ पे मैं लाइट वेट फॉर्मूला वाला मॉइस्चराइजर क्रीम यूज कर रही हूँ जो कि है पॉन्ड्स का। ठीक है, उसके बाद डे टाइम के लिए हम लुक्स कर रहे हैं तो हम सनस्क्रीन जो है बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे गाइज। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है लोटस का सनस्क्रीन लोशन। ठीक है, इसका मैंने प्रॉपर रिव्यू भी शेयर किया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो आई बटन पे आपको मैं लिंक दे दूंगी, तो वो आप चेक जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, अच्छी तरह से मैटिफाइन कर देता है फॉर ऑयली स्किन। ध्यान से सुन लीजिए, बिल्कुल आपको बाय करके देखना चाहिए, डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से अपने फिंगर की हेल्प से अप्लाई कर लिया है। बिल्कुल लाइट वेट फॉर्मूला इसका होता है, अच्छी तरह से मैटिफाइन करता है। और अगर आप ना बहुत सारा लेयर अप नहीं करना चाहते तो ये आपको डेफिनेटली बाय करके देखना चाहिए, पसंद जरूर आएगा। ठीक है, उसके बाद मैं क्या कर रही हूँ, लिप्स को भी मॉइस्चराइज कर ले रही हूँ, क्योंकि लिप्स को भी मॉइस्चराइजर करना जरूरी है फेस के साथ साथ। ठीक है, तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ ब्लू हेवन का ये लिप बाम। ठीक है, कोकोआ बटर इसमें इंक्लूड है। उसके बाद क्या कर रही हूँ, यहाँ पे इनसाइड कॉस्मेटिक का मैंने यहाँ पे कंसीलर लिया है जो कि आपको हाई डेफिनेशन आपको देता है, एच डी कंसीलर ही है। ठीक है, इसका जो शेड नंबर एक्चुअली मुझे अभी याद नहीं है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है जरूर चेक कर लीजिएगा। ठीक है, अगर आप मेरे स्किन से फेयर हैं तो आप अपने फेस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं कोई भी कंसीलर जो आपको पसंद है। अदरवाइज आप मेरी स्किन टोन के हैं तो ये आप सेट जरूर ट्राई कर लीजिएगा। और एक बात और शेयर करना चाहूंगी, अगर आपके फेस में हाइपर पिगमेंटेशन है, पिगमेंटेशन है या फिर आपके रेडनेस है, डार्कनेस है, तो आप क्या कर सकते हो, अगर फेयर है तो एक साइड डार्क कंसीलर आप हाइड करने के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है, केवल हाइड करने के लिए। उसके बाद अपने फेस के अकॉर्डिंग कंसीलर ये आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो देख सकते हैं अभी पिगमेंटेशन मेरे फेस पे कम हो चुकी है, पिंपल्स थे कुछ समय पहले, अभी जो है पिगमेंटेशन बस दिख रही है, ठीक है। तो उसके लिए हाइड करने के लिए मैंने यहाँ पे सेम कंसीलर को ही जस्ट प्लेस किया है। और बताना चाहूंगी यहाँ पे मैं प्राइमर आपको दिखाना मैं भूल गई या फिर क्लिप मुझसे डिलीट हो गया, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूंगी। प्राइमर आप बिल्कुल स्किप मत करना, ठीक है। कोई भी आप अच्छा खासा ब्लर इफेक्ट वाला प्राइमर आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एन वाई बे है, ब्लू हेवन है, पर्पल है, ठीक है, ये सारे तीनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। एन वाई बे है, काफ़ी अल्ट्रा अफोर्डेबल है। उसके बाद आप ब्लू हेवन भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। उससे क्या होता है, ओपन पोर्स को मिनिमाइज कर देता है, तो आपके फेस के अंदर या फिर छिद्र के अंदर प्रोडक्ट नहीं जाते, जो कि आपको बाद में प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेंगे, ठीक है, इसलिए प्राइमर यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो कंसीलर यूज किया हुआ है इसे मैंने अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है। और ये जो ब्रश मैं यूज कर रही हूँ ये जो है पैक का ब्रश है और इसका जो नंबर है टू वन नाइन, ठीक है। आपको अमेज़न में नहीं मिलेगा, बट अगर आप लेना ही चाहते हैं तो नायका पे आप चेक कर लीजिएगा। वैसे आपको मैं प्रोवाइड कर दूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक, तो वहाँ से भी आप चेक जरूर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है, क्योंकि ये छोटा ब्रश है, छोटे एरिया पे काम करने के लिए काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, ठीक है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो बिल्कुल बाय कर सकते हैं, ठीक है, काफ़ी अच्छा ब्रश है, ठीक है। उसके बाद क्या कर रही हूँ मैं, यहाँ पे मैंने एक हाईलाइटिंग कंसीलर लिया हुआ है, अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कीजिए, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं, या फिर आप कॉम्पैक्ट या फिर लूज पाउडर के साथ भी अपना एक हाईलाइट इफेक्ट दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ना ये लिया हुआ है, डार्लिंग इसाबेला का मैंने कंसीलर लिया है, जो कि मुझसे एक सेड लाइट है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जिस एरिया पे हाईलाइट पड़ता है जस्ट मैंने वहाँ पे डॉट डॉट करके अप्लाई किया है, क्योंकि कम प्रोडक्ट मैंने लिया है, क्योंकि हमको ज़्यादा ओवर अप या फिर वॉशअप करता ऐसा नहीं चाहिए, ठीक है। तो आई सराउंड यूज़ किया मैंने, जहाँ पे हमें डार्कनेस होता है या फिर हल्की पिगमेंटेशन होती है ड्राई के अराउंड, ठीक है। फोरहेड पे किया है, नोज के ऊपर किया है, ठीक है, ब्रिज ऑफ the nose पे और क्यूपिड्स बो पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप अप्लाई कर लेंगे, then हम सेम ब्रश से यहाँ पे मैंने ब्लेंड कर लिया, ठीक है। अगर आपके पास ब्रश मत लीजिए, आप ब्यूटी ब्लेंडर ले सकते हैं, जो कि आपको लोकल मार्केट में भी बीस या तीस रुपए में इजीली आराम से मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, आप ब्यूटी ब्लेंडर जो है बाय करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि कलर बार का आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी अच्छा है, मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, अभी तक वो वैसा का वैसा है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, अच्छे तरह से ब्लेंड कर लेंगे। थोड़ा सा आप समय दें ब्लेंडेबिलिटी को, जितनी अच्छी तरह से आप ब्लेंड करेंगे आपका फेस जो है या फिर बेस जो है ना काफी फ्लॉलेस लगेगा, ठीक है। उसके बाद क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैंने ये पाउडर लिया हुआ है जो कि स्पिंच का है, ठीक है, और इसमें हल्का सा येलो टिंट था, बट क्या है ना, अगर आपकी ज़्यादातर ड्राई स्किन है तो ये जो वाइट कास्ट हल्का सा जो दिख रहा है ना, आप उसे डस्ट ऑफ कर लीजिए, then आप यूज़ कीजिए, ठीक है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इस तरह से डैप टैप करके यूज़ कीजिए और कुछ देर के लिए आप छोड़ सकते हैं अगर आपके फेस पे ज़्यादा स्वेट आता है तो, ठीक है। तो मेरी स्किन ऑयली है तो थोड़ा देर मैं लगा करके छोड़ रही हूँ। उसके बाद हम इसे एक ब्रश की मदद से हटा सकते हैं या फिर आप इस तरह से स्पंज जो एप्लीकेटर होता है ना, जो आपको कॉम्पैक्ट के साथ मिल जाता है, उससे भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो इससे क्या होता है ना, आराम से आप पुश करके अप्लाई कर सकते हो। और ये मैंने इसलिए दिखाया ताकि ब्रश की आवश्यकता ना पड़े, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे हम आईज की ओर आएंगे। यहाँ पे आप कोई भी पैलेट ले सकते हैं। अगर आपके पास पैलेट नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये पैलेट मैंने दिखाया जस्ट है, इससे मैंने एक शेड ही पिक किया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, हर बिगनर्स के पास अवेलेबल नहीं होगा, इसलिए मैंने इसे जो है स्किप करना ही जरूरी समझा। तो यहाँ पे मैंने काजल लिया हुआ है, ये फेसेस कनाडा का, जो कि आपको वन हंड्रेड या फिर वन फिफ्टी के अराउंड या फिर वन ट्वेंटी में ईजिली आराम से मिल जाएगा। ये आपको ऑफलाइन भी मिल जाएगा, लेना चाहें तो आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये फ्लैट ब्रश मैंने लिया हुआ है जस्ट स्मज करने के लिए। अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, ईयरबड जो आता है उसकी हेल्प से भी आप ब्लेंड कर सकते हो, ठीक है। लो लैश लाइन को स्मज तो कर ही सकते हो, अगर आप चाहें तो आईलिड पे भी अप्लाई करके उसे स्मज कर सकते हो, इजिली ब्लेंड हो जाता है, ठीक है। तो आप बिगनर्स हैं तो ज़्यादा इन्वेस्ट मत कीजिए, ये चीज़ें आप ट्रिक अपना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ना जो प्रोडक्ट काजल मैंने स्मज किया है उसी प्रोडक्ट को एक्स्ट्रा मैंने कुछ पिक नहीं किया है। जस्ट इस तरह से लैश लाइन की क्लोज क्लोज मैंने यहाँ से इस तरह से मैंने अप्लाई कर लिया, ताकि अगर आप अगर आपके पास लाइनर है तो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप स्मज लाइनर पसंद करते हैं यूज करना तो आप इस तरह से कर सकते हैं। देखिए इससे क्या होता है, हल्का सा एक फ्रेम मिल जाता है, ठीक है, जो कि स्मज लाइनर की तरह दिखता है, ठीक है। तो ट्राई करके देखो, पसंद जरूर आएगा, ठीक है। ब्लैक के अलावा आप ब्लू भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ मस्कारा, जो कि है कॉलोसल मस्कारा, और ये वाटर प्रूफ है, ठीक है। आपके पास जो अवेलेबल है उसको आप ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज आप लेना चाहते हैं तो लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, तो वो आप चेक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। काफ़ी अच्छी लेंथिंग देता है, इसका वॉन्ट अच्छा है ना, इस तरह से थोड़ा बड़े साइज में है तो ईजिली अप्लाई कर पाएंगे आप, ठीक है। अगर आप बिगनर्स हैं तो इस तरह से वॉन्ट वाले से आप स्टार्ट कीजिए ताकि आप इजीली अप्लाई कर पाओ, क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना, जल्दबाजी में आंखों पे लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, ये मैंने लिप लाइनर लिया हुआ है। हमेशा हर कोई पूछता है मुझे कमेंट करके, तो बताना चाहूंगी हमारे प्यारे व्यूअर्स, तो ये जो है ना स्विस ब्यूटी का है, डार्क चॉकलेट इसका नेम है और ट्वेल्व नंबर का शेड है, ठीक है। मैंने देखा था यहाँ पे अमेज़न में ये अवेलेबल नहीं है, ये आप को मिल जाएगा नायका पे, ठीक है। तो वो आप चेक कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं आपको लिंक जरूर दे दूंगी ताकि आपके लिए हेल्पफुल हो पाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ इनसाइट कॉस्मेटिक का। अगर आप कॉलेज या ऑफिस जाते हैं, ज़्यादा डार्क यूज़ नहीं पसंद आपको, तो आप इस तरह से न्यूड लिपस्टिक के साथ जा सकते हो, ठीक है। इसे मैंने लोकल मार्केट से लिया था, ऑनलाइन भी आपको इजीली मिल जाएगा, ठीक है। मैंने इसे 95 में लिया था, बट आपको ऑनलाइन में ये आपको 75, 70 का अप्रॉक्स इजीली मिल जाएगा। ये नंबर आपको मिल जाएगा 27 नंबर का ये शेड है, ठीक है। काफ़ी पसंद मुझे न्यूट्रल शेड। अगर आप हॉल देखना चाहते हैं, हॉल वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे बताएगा ज़रूर, ठीक है। तो ये रहा गाइस मेरा फाइनल फिनिश लुक, ठीक है। आईब्रो के लिए मैंने ट्यूटोरियल ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, तो वो भी आपको मैं आई बटन पे दे दूंगी। तो वीडियो कैसा लगा मुझे बताएगा ज़रूर। अगर आप इसी तरह से और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज आपको कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन होंगे तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं, ठीक दोस्तों। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.